हेलो दोस्तों दोस्तों आज मैं आपके लिए एक एप्स लेके आया हूँ जो कि आपके मुबाइल की स्टोरेज को मिंटेन डखने में आपको बहुत साथ देगा दोस्तों जिस तरह के से तिन पर दिन हमारे मुबाइल स्टोरेज में एप्स की भरमार होती जा रही है और उसमें से कुछ एप्स ऐसे भी हैं जो हमारे रोज के यूज में नहीं आते और हम उनको अनिस्टॉल भी नहीं करना चाहते तो दोस्तों मैं आपके लिए एक एप्स जिसे कि आप अपने SD कार्ड में उसको सेफ कर ले, बैक अप कर ले और जब चाहे उसको निकाल के इंस्टॉल कर ले अस्सलाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम है मसूदे मशंती और आप देख रहे हैं मेरा चैनल लान इजी आपको प्ले स्टोर में जाना है लिखना है एप बैक अप जैसे आप सेर्च करेंगे तो आपको दूसरा वाला जो आप्शन है एप बैक अप रिस्टोर उस पर जाना है तो दोस्तों यह एपक्स एप्स वालों का है 4.2 MB का है दस मिलियन डाउनलोड है 4.3 की रेटिंग है दोस्तों इसको अपडेट कर लेते हैं दोस्तों यह एप्स मेने पास पहले से ही इंस्टॉल है इसको ओपिन कर लेते हैं कि इसमें दोस्तों आपको एक सेटिंग करनी है आप जाएए इसके साइड वाले उप्शन ते और राइट ते उपर वाले कॉर्ण में आपको जाना है और आपको इसमें तीन उप्शन उपर दिखाएंगे गीरीन जो पैटर्न सा है उसमें तीन है इसमें लिखा हुआ इंटर्नल स्टोरेज करेंट मतलब अगर आप बैक अप करते हैं अपने एप्स को तो यह इंटर्नल स्टोरेज में जाएगा लेकिन हमको करना है अब इसमें देखिए कार्ट है इंटर्नल स्टोरेज पे तुम एश्डी कार्ट पे स्टोरेज करेंगे तो जैसे स्टी कार्ट करेंगे स्टी कार्ट का स्टोरेज आपको सामने दिखाई देगा इस वकत मेरा 5.3 यानिके 5.3 जी भी यूज हो चुका है अब नीचे जो आप्शन है इसमें स्टीच करेंगे बतला इंटर्नल स्टोरेज से और हमको अश्डी कार्ट में स्टीच करना है नीचे कुछ प्रोसेस आएगा इसको हो जाने दीजे तो दोस्तों ये लगभ़ पूरा हो चुका है नीचे का प्रोसेस अब आपका प्रोसेस करेगा बैकप करेगा तो दोस्तों पहले मैं आपको दिखा दू कि मेरा स्टोरेज जो है इस वक्त फरी इस वक्त आप देख सकते हैं पूरा रेट पड़ा हुआ है जीडी तो बैकप करने के बाद में कितना रहता है आईए आपको दिखाते तो हम खोलेंगे एपस और हम से लेट करेंगे इसमें से जो हमको अनिस्टॉल करने हैं वेकप करने तो हम इसमें से इस्टॉल करेंगे आएख से ढूंज थे इसमें कौई साम अब से अनिस्टॉल करने चाहते हैं अपने बैकप करना है अपने इसटी कार्ड़ में तो फटाफ़में इसको जल्च कर लेता हो है तो सिलेकश करते हैं यह सारे एफות बैक अप के लिए रेडी हो जाएंगे और जैसे ही रेडी होके आप इनके नीचे बैक अप्षिन पर जाके इनको बैक अंँचे। कर सकते हैं धिक कि하면서 12 एस्ट फ्तस ने 10की नीचे के औप्षिन पर जाना है 153 MB का मैंने एप्स करें और देखें दीरे दीरे नीचे प्रोसेस हो रहा है और ये देखें ये आपके SD कार्ट में दोस्तों हमारे जो हमने बैक अप करें थे आपस वो हमारे SD कार्ट में आ गये हैं देख लेते हैं कि वो आए हैं कि नहीं आए हैं माई फाइल पर जाएंगे SD कार्ट उपन करेंगे सबसे पहला ही आप्शन आपको दिखाया देगा एप बैक अप इस्टोर उसमें एप बैक अप पर जाएंगे आप देख सकते हैं कि कि इस्टॉल करते हैं जो हमने सेलेक्ड करेते तो अब हम इसमें अपने मोबाँ के अपस में आ गए हैं जो हमने इसलेक्ड करेते तो वो हम को अनिस्टॉल करने हैं झाल झाल लग मैंने सारे एप्स दिलीट कर दिये हैं और जी हाँ दोस्तों हम आगाए हैं अब पीछे की तरफ अपने एप्स इस्टोर में दोस्तों हम आगाए हैं अपने मुबाइल के एप्स में अब हमको अगर कोई सावी एप्स जो हमने अनिस्टॉल करा था तो हम फिर बैक आप स्टोर में जाएंगे और अर्काइब जो इसका दूसर आप्शन है उसमें हम देखेंगे कि हमारे कितने हमने वैक अप करेंवे हैं तो हमको यह चाहिए कि हमें क्रीक बज को जो है इस्टोर करें दुबारा अपने में इस्ट कर दिये थे बैक अप के बाद तो यह बैक अप के हुए एप्स हैं तो हम इसमें से किरिक पर्स पर करते हैं किलिक करते हैं और नीचे के ऑप्शन जो रिये वहां पर जाए दोसर जैसे आप करेंगे आटोमेटिक इंस्टॉल का उप्शन आएगा उसको यस कर दीजिए फिर जैसे ही आप परमीशन ओन करेंगे यह आटोमेटिक एप्स इंस्टॉल करेंगा अब हम फिर दी इस्टोर पे जाएंगे इस्टोर में जाके इस्टोर करेंगे ओके और उन्सोर्स ओके करेंगे और यह देखिए हमारा इस्टोर आप देख सकते हैं कि मेरे में क्रीक बज आ गया है वाप इस इंस्टॉल हो गया है तो इसी तरीके दर जारे जब आप चाहें वह एप्स आप इंस्टॉल कर सकते हैं इसी एक के जरीए और जितने भी आपने बैकप करें हैं यह साथ आपके SD कार्द में आपके मुबायल में नहीं है आपका मूबायल का better इंस्टॉल करते हैं फिरी होंगया था इस तरहीं किसे आप अपने मोबायल को फिरी हलका हैंगिंग से बचा सकते हैं और हीट नहीं होगा बैटी जाजा नहीं खर्च होगी कोई भी ऐसे देखिए दूसरा एप्स में कर रहा हूं और सेटिंग पर जाता हूं अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें शेयर करें कमेंट करें अगर इसके बारे में आपको पहले से मालुक्त हैं में तो आप उनको शेयर करें जिसको इसके बारे में नहीं मालुम है एक तरह की हेल्प होगी आपकी तरफ से तो दोस्तों लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर ले क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे तो मेरा वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुचेगा तो अभी के लिए इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्ला आफिज सलाम अलेकुम जाहिन